हेलो दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम डॉक्टर सतपाल सिंह, हमारे इस यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों मैं आपको derma roller के बारे में बताऊंगा कि इससे बाल कैसे आएंगे और आपने सही से इसको कैसे प्रयोग करना है। तो शॉर्ट में आपको यहाँ पर मैं बता रहा हूँ, इसके लिए लॉन्ग वीडियो मैं अलग से बना रहा हूँ, उसको भी आप जाकर देखिए। अगर आपने शॉर्ट में देखना है तो यहाँ पर आप इसको देख लीजिए। ये derma roller आप इसको अमेजोन से या फ्लिपकार्ट से आप मंगवा लीजिए। ये आ, मुझे तो दो सौ पचहत्तर रुपये का पड़ा है, आपको कितने का भी, ये दो सौ रुपये से लेकर और ये अप्रॉक्सीमेटली चार सौ रुपये तक मिलता है। तो आप किसी भी अच्छी सी कंपनी का आप ले लीजिए। ये जो लिया है मैंने, ये आप देख सकते हैं, ये है। तो दोस्तों इसको प्रयोग कैसे करना है, इसके अंदर 540 नीडल है और 0.5 mm की ये नीडल्स हैं। दोस्तों होता क्या है कि ये मैंने खोल दिया इसको, अब आप ध्यान से देखिए, ये इस प्रकार का आपको दिखाई देगा। इसके अंदर इसका जो व्हील ये लगा हुआ है ये घूमता है, इसके अंदर नीडल्स हैं दोस्तों, नीडल्स हैं और ये हमारे सर में जाके पंचिंग करती हैं। तो वहाँ पर क्या होता है, हेयर फॉलिकल्स जो हमारे बंद पड़े हैं उनको ये खोल देती हैं। तो इसको आपने किस प्रकार से प्रयोग करना है, इसके लिए मैं शॉर्ट में आपको डेमो दे देता हूँ। इसके लिए अलग से मेरी लॉन्ग वीडियो है, उसमें मैं काफ़ी कुछ आपको बताऊंगा कि आपने कैसे कैसे प्रयोग करना है। तो शॉर्ट में मैं आपको बता देता हूँ कि इसको आपने कैसे प्रयोग करना है। तो मैंने अभी कुछ दिन पहले अपने बाल कट करवाए थे। अगर आपके बाल बड़े हैं तो आप बड़े बालों में भी आप इसका प्रयोग कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो आप जहाँ भी आपको चाहिए वहाँ पर आप इसका प्रयोग कीजिए। तो देखिए ये जो है, इसको आपने क्या करना है कि अच्छे से इस हैंडल को पकड़ना है और यहाँ पे देखिए प्रेस करने के लिए भी दिया हुआ है। यहाँ पे, यहाँ आप इस अपनी उंगली से यहाँ पर इसको प्रेस कीजिए, ऐसे ऐसे प्रेस करके आपने इसको ऐसे चलाना है। आपने इसको कम से कम पाँच बार एक ही जगह पर चलाना है, फिर उठाकर आपने दूसरी जगह पर रखना है। पांच बार ऐसे, पांच बार ऐसे चलाना है, ऐसे चलाना है पांच बार। पांच बार ऐसे चलाकर आप फिर दूसरी जगह पर, फिर पीछे चले जाइए और पीछे चले, जहाँ भी आपको चाहिए, आपको यहाँ पर चाहिए यहाँ पर आप पांच बार कीजिए, फिर यहाँ पर कीजिए, ऐसे आपको कहीं भी चाहिए आप पांच बार ऐसे करेंगे। फिर, फिर आपने क्रॉस चलाना है इसको। अभी आपने ऐसे चलाया था तो अब आप ऐसे चलाइए, तब भी आपने ऐसे ही पांच बार चलाना है। फिर उठाकर इसे आगे ले जाइए, फिर आगे ले जाइए, फिर आगे ले जाइए। अब आपने इसी तरह इसको चलाना है। और विशेष जो बात है, विशेष बात यह है कि इसके चलाने के बाद आपने सर को नहीं धोना है, इसमें थोड़ा सा ब्लड भी चल सकता है आपको, और इसके बाद आपने कोई शैम्पू नहीं लगाना है। अगले दिन आपने, अगले दिन आप ऑयल का यूज़ कर सकते हैं, कोई भी आप जो भी आप ऑयल यूज़ करना चाहते हो तो उस ऑयल का आप यूज़ कर सकते हैं। और इसके साथ साथ जो बाला यंत्र है, जो हेड मसाजर है, वो आप 3 दिन के बाद इसका प्रयोग करेंगे। वो मैं आपको बताऊंगा कैसे आपने प्रयोग करना है। और दोस्तों आपने इस derma roller का प्रयोग 7 दिन में केवल एक बार करना है, 7 से 10 दिन में एक बार, इतना सुफिशिएंट है। आप जल्दी जल्दी तीसरे दिन या दूसरे दिन रोज़ रोज़ ना करें, क्योंकि जब ये पंचर करेगा हमारे हेड में, हेयर फॉलिकल्स जहाँ पर होंगे वहाँ पर ये पंक्चर करेगा तो वहाँ पर ज़ख्म हो जाएगा, इंजरी हो जाएगी और उस इंजरी को हील होने में समय लगता है। तो बार बार आप करेंगे तो आपको इन्फेक्शन हो जाएगी। तो 7 दिन में एक बार या 10 दिन में एक बार इसका प्रयोग करें, इतना हमारे लिए सुफिशिएंट है। आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर दोस्तों आपने अभी तक हमारे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया तो कृपया हमारे चैनल को SUBSCRIBE कर लें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।